हेलो फ्रेंड वेलकम टो माई चैनल आज फ्रेंड देखिए मैं आप लोग को बहुत ही इजी तरीके से बॉर्डर बनाना बताऊंगी यह डिजाइन आप या तो बॉर्डर बना सकते हैं या तो फुल कार्डिगन स्वेटर में डाल सकते हैं यह डिजाइन बहुत ही इजी है तो इस डिजाइन के लिए friends देखिए मैंने हापे blue color का silk thread का wool लिया है देखिए ये बहुत ही soft wool होती है और coffee इसमें देखिए brightness भी होती है कि देखिए और ये बहुत soft होती है ये wool friends आप किसी भी project के लिए use कर सकते हैं इस पेसलिए baby के लिए ही बहुत अच्छा होता है friends क्योंक इस डिजाइन में आपको कोई भी फंदे का issue नहीं है मैंने आप ये wool लिया हुआ है ब्लू करेट अब ब्लू करेट अब बहुत ही soft होती है तो आप किसी के लिए बना सकते हैं देखिए बहुत ही प्यारी wool होती है ये तो मैंने हापे ये wool लिया है friends और 10 नंबर की नीडल य ची है और इस डिजाइन में friends आपको कोई भी फंदे का issue नहीं है मैंने आप ये ओल लिया हुआ है ब्लू करेट अब हमने क्या करना है देखिए मैंने इतना बनाया भी हुआ है ये डिजाइन आप लोग को clear दिख रहा होगा चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर देखिए friends हमने तीन फंदे को तीन तीन फंदे का ये डिजाइन स्टार्ट होगा त्री फंदे हमने पहले सीधा निट करना है बिलकुल इजी तरीके से इसको आप बार्डर के भी रूप में डाल सकते हैं और फुल स्वेटर में भी कार्डिगन में भी डाल स सकते हैं देखिए तीन फंदे हमने उल्टे निट करने हैं और तीन फंदे हमने सीधा निट करना है बहुत इजी डिजाइन है ये और काफी यूनिक भी है बहुत जल्दी ये डिजाइन बनती है friends इसमें कोई फंदे का इसू नहीं है आपने जितना भी अपने आप लोग को कि उसमें फंदे का इसू होता है क्योंकि उसमें फंदे मल्टिपल में चलते हैं और ये डिजाइन ऐसी है इसमें कोई भी फंदे का इसू नहीं है तो इसको सब बीगिनर्स भी बना सकती है जैसो जो नहीं नहीं निटिंग करती हैं वो लोग भी इस डिजाइ देतीन फंदे को हमने देखिए ये सीधा निट करना है ये डिजाइन फ्रेंड्स आप कैप पे भी डाल सकते हैं और ये आप चाहें सिंगल कलर में पूरे श्वेटर पे निट करिए या तो देखिए फ्रेंड्स आप लोग को दिख रहा होगा यहाँ पे चाहें आप सिंगल कलर में फ्रेंड्स ये डिजाइन पूरी डालिए या डबल कलर में भी आप डाल सकते हैं इसको देखिए यहाँ पे मैंने थ्री कलर और फिर हमने यहाँ पे उल्टा-उल्टा निटिंग करनी है और यहाँ पे फिर सीधा-सीधा बहुत इज़ी है friends आपने starting से बस आपने एक सीज़ का care करना है friend जब भी आप start करें तो पहले तीम फंदे को हमने सीधा निट करना है उसके बाद three फंदे हमने उल्टा ऐसे ही करके हमारे ये पूरे प्रोसेस चलेंगे बैक साइड में भी मैं आप लोग को भी फ्रेंट साइड निट करके फिर बैक साइड बताती हूँ वहाँ पे भी क्या प्रोसेस होगा देखिए हमने ये किन फंदे ओल्टा निट किया फिर फंदे को पीछे ले गया है तीन फंदे हमने ये सीधी निटिंग की फिर उनको आगे लेके आए ये हमने त्री फंदे ओल्टा निटिंग उनको पीछे ले गया है तीन फंदे हमने ये सीधी निटिंग की फिर उनको आग लेके आए बहुत इजी फ्रेंड्स और मैं इसलिए आप लोग को पूरा बना के दिखा रहे हूं ताकि आप लोग को समझ में आ जाए फ्रेंड्स कहीं भी कोई देखिए प्रॉब्लम ना हो फिर आपने उन को आगे करना है यह दिखिए फिर आपने उन को पीछे ले गए फ्रेंड्स उनको आगे ले क्या है पीछे ले गए ऐसी करके हमने यह एक रोग बुनकर कंप्लीट कर लेना है फ्रेंड्स आप चाहें तो इसको बेवी का अर्डिगन या बड़े के लिए भी आप स्वेटर जिन्स स्वेटर पर भी आप इसको पूरा बना के डाल सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा यह पी जिन्स कैप बना रहे हैं तो आपने ऐसी डिजाइन करके और यह डिजाइन हमारी काफी स्ट्रेसबल भी होती है फ्रेंड्स तो आप कैप पे इजली इसको डाल सकते हैं जैसे जिन्स कैप बना रहे हैं फ्रेंड्स तो आप वहाँ पे इसको इस डिजाइन को डाल सकते ह यह देखिए हमने ऐसे ही निट करके पूरी रो हम complete कर चुके हैं friends यह देखिए हमारी हाँ पर फिर हम यह वोन को पीछे लेके अब देखिए यह हमारा तीन भंदा बचा है इसको हमने यह देखिए हमारा यह front side complete हो गया इसमें friends एक चीज़ और मैं आप लोग को बताना चाहूंगी कि इसमें front और back का कोई इसू नहीं है कि आपने यह back कैसा है front कैसा है ऐसा कुछ भी नहीं है दोनों side एक ही जैसे यहाँ पर design होगी अब देखिए हमारा बिल्कुल यह friends आप लोग को पता चल रहा होगा यहाँ पर देखिए तीन भंदे हमारी यह सीधे है तीन उल्टे जब आप back side आएंगे फिर आपको यहाँ पर भी यह ऐसे पता होगा देखिए फिर हमने ऐसे ही knitting करनी है देखिए back side से में क्योंकि यह 3 फंदे के side सीधा है तो हमने सीधा knit किया फिर उनको आगे करेंगे फिर यहाँ पर यहाँ पर 3 फंदे हमने उल्टी knitting करनी है यह देखिए फिर उनको पीछे लेगा हमने तीन फंदा सीधे फिर उनको आगे लेके आए और यहाँ पे तीन फंदे हमने उल्टा यह देखे एकदम प्रॉपर यह पता चलता हुआ जाएगा फ्रंट जैसे जैसे हमारी यह डिजाइन बनती जाएगी वैसे वैसे देखिए यह डिजाइन जैसे पता चलेगा तो आप चाहें तो इसको बॉर्डर में भी डाल सकते हैं या आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट पे मेंसन कर सकते हैं इसमें कोई इसू नहीं है तो फ्रंट देखिए आप लोग को जहां ना समझ में आए तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूश सकते हैं यह देखिए फ्रेंट्स हमारा यह बनकर कम्पलीट हो रहा है डिजाइन और ऐसी सारी डिजाइन हमारी निट होगी देखिए तो फ्रेंट्स आज की डिजाइन मेरी आप लोग को कैसी लगी जरूर बताईएगा और मेरी चैनल पर अगर आप ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए थैंक्स पर वाचिंग